मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं Amanat Knowledge. दोस्तों, आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे कि मान लीजिए किन्हीं एक व्यक्ति के नाम से ज़मीन है और वो महिला है और उनका दो बेटा है, ठीक है, और उन महिला का मृत्यु हो जाता है और मृत्यु के बाद, ठीक है, एक भाई कहते हैं कि कागजात मेरे दूसरे भाई ने ले रखा है और दूसरे भाई का कहना है कि मेरे पास ज़मीन का कागजात नहीं है। तो ऐसी परिस्थिति में क्या करें दोस्तों, जानेंगे। और जानने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। चलिए आगे जानकारी प्राप्त करते हैं। तो दोस्तों, एक कमेंट्स आया था और उस कमेंट्स का जवाब इस वीडियो के माध्यम से है और हमारे जो भी सब्सक्राइबर हैं उन्हें भी ऐसी परिस्थिति का सामना करने के लिए नॉलेज मिल जाएगा, ठीक है, इसलिए मैं ये वीडियो प्रस्तुत कर रहा हूँ आपके सामने। तो दोस्तों, एक महिला है और उस महिला के नाम से जमीन था, महिला डेथ कर गई, उन महिला का दो लड़का यानी दो बेटा है, ठीक है। तो एक बेटा जो है दूसरे भाई से, यानी कि पहला व्यक्ति एक बेटा, दूसरा व्यक्ति दूसरा बेटा, तो पहला बेटा जो है दूसरे व्यक्ति से, दूसरे बेटा से यानी अपने भाई से वो जमीन का कागजात मांगने के लिए गए, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि कागजात मेरे पास नहीं उपलब्ध है। तो ऐसी परिस्थिति में पहला व्यक्ति जो है वो अफसोस कर रहा अफसोस कर रहा है कि आखिर क्या करें, जो मान लीजिए कि जमीन में जो हमारा शेयर होगा यानी हिस्सा होगा वो कैसे हमें प्राप्त होगा, ठीक है। तो इस बात के लिए दोस्तों चिंतित ना रहें, ठीक है, हर प्रॉब्लम का कुछ ना कुछ जो है सो निदान होता है, ठीक है। तो आज हम जो बताने जा रहे हैं उसे बारीकी से समझेंगे और इस वीडियो को पूरा आप देखेंगे तब समझ पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों, मान लीजिए कि अगर दूसरा व्यक्ति जो है यानी दूसरा भाई पहले व्यक्ति को जमीन जमीन का कागजात नहीं दे रहे हैं, बोल रहे हैं कि खो गया, गुम हो गया, तो ऐसी परिस्थिति में पहले व्यक्ति को चाहिए कि वो अपने सरपंच महोदय के पास जाएं, ठीक है, और उनसे अपनी सारी परिस्थितियों को जो है बताएं, बारीकी से समझाएं और समझने के बाद जो है एक पंचनामा तैयार करवाएं, ठीक है। और वो पंचनामा या तो सरपंच महोदय के लेटर पेड पर करवाएं या फिर कोर्ट द्वारा स्टाम्प पेपर लाकर उस पर करवाएं, ठीक है। और जब पंचायत बैठाया जाएगा, ठीक है, सरपंच साहब के द्वारा, तो उस पंचायत में जो लिखने का जो तरीका होता है सरपंच महोदय का, वो तो अपना होता ही है, लेकिन मैं जो बता रहा हूँ उसे आपको इंक्लूड कर देना है, ठीक है, यानी कि जोड़ देना है, ठीक है। समझिए तो मुख्य विषय ही यही होगा, ठीक है। तो उसमें ये करना है कि आपको ज़मीन का पूरा डिटेल्स पता कर लेना है, ठीक है। ज़मीन का खाता नंबर, खेसरा नंबर, ज़मीन कितना है, ज़मीन किनके नाम से है, ठीक है। ऐसे ही जो भी डिटेल्स हैं उसको आप पता कर लीजिए और पता करने के बाद आप उस लेटर में जो लिखा जाएगा, पंचनामा तैयार कराया जाएगा, उसमें लिखना है सारा डिटेल्स उस ज़मीन का, ठीक है, जिसका आप हिस्सेदार होंगे, ठीक है, उसमें लिखना है और उसको दर्शाना है, ठीक है, दर्शा देना है कि इस ज़मीन का जो है कागजात मेरे दूसरे भाई ने कहा है कि गुम हो गया है, खो गया है। तो ऐसी परिस्थिति में यह पंचनामा तैयार किया जा रहा है और इस पंचनामा के तहत जो मेरा शेयर होगा, यानी जो मेरा हिस्सा होगा, उसका हकदार मैं रहूँगा, उसका हक मुझे मिलेगा। इस तरह का पंचनामा तैयार करवाना है और सरपंच महोदय का उस पर साइन मोहर भी हो जाना चाहिए, ठीक है। तो एक वो सेटिस्फाइड लेटर हो जाता है, ठीक है, उससे आपको संतुष्टि मिल जाती है और भविष्य में वो उस जमीन को जो है अकेला कोई भी व्यक्ति, यानी अकेला कोई भी भाई पूरा जमीन को बेच नहीं सकता है, ठीक है। क्योंकि अगर आपके पास वो पंचनामा तैयार है और आपके पास है तो आपके पास सबूत है कि उसमें आधा जमीन का शेयर आपका है और कोई भी भाई अगर बेचेगा तो पूरा जमीन वो नहीं बेच सकता है, वो अपने शेयर का ही बेच सकता है। तो आप इस तरीका का इस्तेमाल करें और आशा करता हूं कि आप ऐसा करेंगे। ऐसा करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। और अगर आप ऐसा करेंगे तो एक बात समझ जाइए, अगर सच में गुम हो गया दूसरे भाई के हाथ से कागजात तो तब तो कोई बात नहीं है, ठीक है, तब तो बनाएंगे तो उसी पे काम चलेगा आपका, जो पंचनामा बनेगा। लेकिन अगर उनके मन में ऐसा सवाल आ गया, मान लीजिए उनके पास कागजात हो और सवाल आ गया कुछ अन्य तरह का, तो निश्चित रूप से उनके पास होगा तो वो निकाल के आपको पेश कर देंगे, दे देंगे, ठीक है, तब तो और अच्छी बात हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा, थैंक्स।